HSSC की तरफ से रिसेंट Notification आई है जिसमें अराउंड 6000 वैकेंसी आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे। तो इसमें अगर आप EWS category से बिलोंग करते हो तो आपके पास 10% reservation claim करने का ऑप्शन रहता है, जिसके लिए आपके पास एक वैलिड EWS certificate होना चाहिए और उसका फॉर्मेट जो है वो यहाँ प्रोवाइड किया गया हुआ है आपके जो Notification PDF है उसमें। इसके बारे में पूरी डिटेल में मैं बात करूंगा, so watch this video till end. तो स्टार्ट करते हैं Notification के पॉइंट से। तो देखो आप सिक्स नंबर, ये जो पेज नंबर सिक्स है, यहाँ पे भी अगर आओ, आओगे Notification के तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। अब यहाँ पे आप देखो कि लिखा गया हुआ है कि जो आपका EWS certificate है वो आपका valid for state of Haryana में ही होना चाहिए। मीन्स अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो आपको EWS, OBC, SC, ST किसी भी category के reservation का benefit नहीं मिलेगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास जो है वो वैलिड EWS certificate होना चाहिए जो कि स्टेट ऑफ हरियाणा के द्वारा इशूड हो। और इसका फॉर्मेट आप देखोगे तो यहाँ पे क्लियरली ऊपर में स्टेट ऑफ हरियाणा लिखा गया हुआ है, स्टेट ऑफ इंडिया नहीं होना, सॉरी यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं होना चाहिए, यहाँ गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा होना चाहिए, तभी आपको reservation का benefit मिलेगा। Now talking to next point कि यहाँ पे लिखा गया हुआ है कि इशूड फॉर जॉब्स वाला जो है वो सर्टिफिकेट सेंट्रल गवर्नमेंट वाला आपका कंसीडर नहीं किया जाएगा। मीन्स ये सिर्फ एंड सिर्फ आपका स्टेट गवर्नमेंट यानी कि हरियाणा के अंदर ही अगर आपका सर्टिफिकेट इशू हुआ है तभी वो एक्सेप्टेबल होगा। अब इसमें बात करते हैं कि जो वैलिड ईयर है और फाइनेंशियल ईयर है, इसके बारे में भी जो है यहाँ पे मेंशन किया गया हुआ है कि अगर आप देखोगे कि EWS certificate जो है वो 2023 टू 2024 के बीच में आपका वैलिड होना चाहिए एज पर एनेक्सर 3। तो एनेक्सर 3 को अगर आप देखोगे तो यही है एनेक्सर 3 जो कि EWS certificate का फॉर्मेट है। यहाँ पे आप ध्यान से देखो कि ये जो सर्टिफिकेट नंबर है यहाँ लेफ्ट साइड में और यहाँ पे valid year 2023 to 2024 clearly mentioned है। तो इन सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे नीचे में आप आओगे तो यहाँ फाइनेंशियल ईयर जो है वो 2022 टू 2023 ये भी चीज़ जो है वो क्लियरली मेंशन्ड है। तो आपको जो सर्टिफिकेट है वो इसके फॉर्मेट में ही बना होना चाहिए। हाँ, हो सकता है कि आपका जो है वो ऑफिस है ब्लॉक से या फिर तहसील से, वहाँ से थोड़ा सा चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन जो वैलिड ईयर है वो 2023 ही होगा और जो फाइनेंशियल ईयर है वो 2022 टू 2023 ही होना चाहिए। और फाइनली जो है वो आपके सर, आपके पास जो है वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, तभी जो है वो आप यहाँ पे EWS reservation का benefit claim कर सकते हो। सो I hope कि आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी एंड uh, आपको reservation के लिए जो है वो मिनिमम ये सभी क्राइटेरिया को फुलफिल करना होगा। एक बात और कि आपका सर्टिफिकेट कब से कब के डेट के बीच में बना होना चाहिए।
तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद बना होना चाहिए और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले बना होना चाहिए। अगर आपका सर्टिफिकेट इन दोनों डेट के बीच के अलावा किसी और डेट में बना हुआ है तो आपको जल्दी से जल्दी जो है वो नया सर्टिफिकेट इशू कराने के लिए आपको अप्लाई कर देना होगा, ताकि आपको जो है वो बिफोर ट्वेंटी फर्स्ट मार्च सर्टिफिकेट मिल जाए। अगर आपका सर्टिफिकेट ट्वेंटी फर्स्ट मार्च के बाद इशू होता है तो फिर आपको EWS reservation का बेनिफिट नहीं मिलेगा। ओके, सो आई होप कि आपको जो है वो मैक्सिमम जो क्वेरी हो सकती थी मैंने यहाँ पे लेने की कोशिश की है। एंड यहाँ पे जो है वो कि अदर स्टेट के स्टूडेंट्स को सिर्फ जनरल कैटेगरी से जो है वो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, वो भी पॉइंट यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है। So thanks for watching, and uh, if you are having any query then uh, you can comment in the comment box, and uh, this video might be uh, a little bit helpful for those who are belonging to Haryana state and they are applying for this. Now talking about preparation, तो अगर प्रिपरेशन की बात करें तो आप यहाँ पे जो है वो enough number of test series आप ले सकते हो HSSC की या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस की। तो देखो यहाँ पे जो है वो आप अराउंड 235 टोटल टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। ओके, सो ये भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो चाहे तो। और टेक्स्ट बुक की जो है वो uh, बहुत ही means enough number of test series चलते रहती है, तो वो भी आप एक बार देख लेना। और सुपर कोचिंग ये भी ऑप्शन रहता है आपके पास। और इसकी मैं बात करूँ अगर प्राइसिंग की, तो देखोगे कि इसकी प्राइसिंग जो है वो अराउंड कभी टू ईयर की ऑप्शन रहती है, कभी थ्री ईयर की ऑप्शन रहती है, तो ये आपको प्राइसिंग रहती है। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ, ये वाला जो कूपन कोड है इसको आप अप्लाई करोगे तो फिर आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। So after applying this you can avail the avail the discount and you can also search for more examination in this segment.